Hello class, welcome back बच्छो, लो प्यारे बच्छो, आज हम एकोड टेक्नीक की चर्चा करने जा रहे हैं, बेटा हम बात करने जा रहे हैं, फटीग स्टेडी की, तो बेटा क्या बोलता है टेलर अपनी इस टेक्नीक में, क्या मतलब है बेटा फटीग का, बेटा फटीग का न सिंपल तो थकान, और बेटा ये ना human tendency है, that human feel physically and mentally tired after some continuous hours of work, दो तीन गंटे लगातार काम करना पड़े, बेटा mentally भी tired हो जाता है और physically भी tired हो जाता है, तो बेटा टेलर कहता है इस टेक्नीक में, कि आपको ना दो बाते determine करनी है, एक तो बेटा number of rest interval, that means frequency, कि कि कितनी बार rest दोगे, और बेटा साथी साथ determine करतो time of rest interval, बेटा वो कहता है rest देना इसलिए जरूरी है, ताकि employee regain कर सके अपनी stamina को, recoup कर सके अपनी stamina को, और बेटा वो same efficiency के साथ काम कर पाए, चाहे बेटा आप उससे 9th hour, 10th hour काम करा रहे हो एक दिन का, जितनी बेटा वो first hour में जितनी efficiency से काम कर र same study, same fatigue study, अपनी जिन्दगी पर implement कर रहा था, बवो एक दिन का 14 गंटे, 12 गंटे पड़ाई करनी होती थी, मेरा simple सा system था बेटा, first hour में मैं 55 मिनट पड़ूँगा, 5 मिनट का break दूँगा, बेटा ऐसा rest देने से होता है बेटा, आप regain कर जाते हो stamina को, recoup कर जाते हो, तो बेट बेटा, second hour में भी मैं 5 मिनट रेस देता था, 55 मिनट पड़ता था, ऐसे बेटा मैं 12 गंटे बड़ता था, मैंने 12 बार रेस्ट दिया अपने आपको 5-5 मिनट का, तो fatigue study में दो बाते डेटर्माइन कर रही हैं, कितनी बार रेस्ट दिया बेटा, frequency of rest interval, that means number of rest interval, और बेटा time of rest interval, 55 मिनट बार बार, मैंने बेटा अपने आपको 60 मिनट का रेस्ट दिया, यानि कि effective पड़ाई मैंने 11 गंटे गरी, अब बेटा एक आदमी वो भी बिठा दो, जो 12 के 12 गंटे बड़ेगा, और मैं पड़ूँगा बेटा 12 में से 11 गरें, यकीन माना बेटा मेरा output बहुत ज इंपल सी बात है, fatigue study में दो ही बात है, time of rest interval and frequency of rest interval, ये बेटा मैंने matter दिखा है, आप screenshot कीच सकते हो, पढ़ सकते हो इसको, और बेटा ये है fatigue study, मैंने समझा दिया, आज के लिए इतना ही रखते हैं प्यारे बच्चों, बाबाई